जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब? Welcome back to A to Z study. दोस्तों आज हम 8 जून से रिलेटेड जितने भी current affairs के क्वेश्चन बन सकते हैं या फिर उससे रिलेटेड जितने भी स्टैटिक gk के क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक से देखिएगा और लास्ट में जो क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा जाता है, अगर उस प्रश्न का आप सही जवाब कमेंट्स बॉक्स में बता देते हैं तो अगले दिन के सेशन के लास्ट में आपका नाम भी अनाउंस किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सेशन। चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। आज का पहला प्रश्न है, थैंक्स मॉम नामक वृक्षारोपण कार्यक्रम कहाँ शुरू किया गया है? तो ये थैंक्स मॉम वृक्षारोपण कार्यक्रम ये शुरू किया गया मध्य प्रदेश में। ये मध्य प्रदेश सरकार की एक नई इनिशिएटिव है थैंक्स मॉम कार्यक्रम, जिसके तहत मध्य प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों को अपने माँ के नाम पर एक पेड़ लगाने को बोला जा रहा है, ताकि वो अपने उस पेड़ की रक्षा अपने माँ की तरह कर सके। आमतौर पर होता क्या है कि हम पेड़ तो लगा लेते हैं, उसके साथ सेल्फी भी ले लेते हैं, फोटो भी खिंचवा लेते हैं एक दो दिन, फिर अगले दिन से हम देखने भी नहीं जाते, पानी डालने की तो बात दूर की, हम उसे देखने भी नहीं जाते कि उस पेड़ की हालत क्या हुई है। तो इसी के लिए ये थैंक्स मॉम कार्यक्रम शुरू किया गया है, ताकि कर्मचारी अपने माँ के नाम पर पेड़ लगाए और उसकी देखभाल भी अपनी माँ की तरह करे। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा option number C, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल, इसके सीएम है शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं लालजी टंडन। मध्य प्रदेश ने दो और महत्वपूर्ण योजनाएं शुरू की है। कौन कौन सी? एक है जीवन अमृत योजना और एक है जीवन शक्ति योजना। जीवन शक्ति योजना के तहत मध्य प्रदेश के शहरी क्षेत्र की महिलाओं को मास्क बनाने को बोली गई थी, जिसके तहत उन्हें पर मास्क ग्यारह रुपये भुगतान किए जा रहे थे। और जीवन शक्ति योजना के तहत मध्य प्रदेश सरकार आयुष मंत्रालय के साथ मिलकर के इम्यूनिटी बूस्टिंग का काम कर रही थी। तो चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये रूसी भाषा दिवस हर साल मनाया जाता है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा 6 जून को। इस प्रश्न का सही आंसर होगा option number A. United Nation में छः भाषाओं को ऑफिशियली मान्यता प्राप्त है। वो छः भाषाएं फ्रांसीसी, चीनी, अंग्रेजी, स्पेनिश, रूसी और अरबी, जिसमें से 6 जून को मनाया जाता है रूसी भाषा दिवस। फ्रांसीसी भाषा दिवस 20 अप्रैल को और चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल को। अंग्रेजी और स्पेनिश भाषा दिवस ये मनाया जाता है 23 अप्रैल को दोनों। रूसी भाषा दिवस 6 जून को और अरबी भाषा दिवस मनाया जाता है 18 दिसंबर को। ये छः भाषाएं यूनाइटेड नेशन के द्वारा मान्यता प्राप्त है। चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में फोर्ब्स द्वारा जारी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले सेलिब्रिटीज की लिस्ट में शीर्ष पर कौन है? तो ये फोर्ब्स एक मैगजीन है, ये हर साल सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले सेलिब्रिटीज की लिस्ट जारी करती है और उसमें इस बार 2020 में टॉप पर आई हैं काइली जेनर। ये अमेरिकन मॉडल हैं काइली जेनर और ये आई हैं टॉप पर, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सेलिब्रिटीज बन चुकी हैं। दूसरे नंबर पर है केन्या वेस्ट। ये कौन है? तो ये भी अमेरिकन रैपर हैं।
केन्या वेस्ट, ये दूसरे नंबर पर आए हैं। जबकि जब हम एथलीट की बात करें स्पोर्ट्स पर्सन से, तो उसमें सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले हैं रोजर फेडरर। ये ओवरऑल तीसरे नंबर पर आए हैं सेलिब्रिटीज़ में। लेकिन अगर स्पोर्ट्स पर्सन की बात करें तो उसमें ये पहले नंबर पर है रोजर फेडरर। और बॉलीवुड से सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले बने हैं अक्षय कुमार। अक्षय कुमार की सालाना कमाई है तीन सौ चौंसठ करोड़ रुपए, साल भर में तीन सौ चौंसठ करोड़, यानी कि हम औसतन बोल सकते हैं कि पर दिन एक करोड़ अक्षय कुमार। और इनकी ओवरऑल रैंकिंग है ये अक्षय कुमार की 52 2020 में। 2017 से पहले तक तीन थे बॉलीवुड से टॉप हंड्रेड में सेलिब्रिटीज, अक्षय कुमार, शाहरुख खान और सलमान खान। 2017 में शाहरुख खान बाहर हो गए थे, 2019 वाले में सलमान खान बाहर हो गए थे, अब 2020 वाले में केवल अक्षय कुमार बचे हैं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले सेलिब्रिटीज में बॉलीवुड से। और अगर क्रिकेटर की बात करें तो क्रिकेटर में सबसे ज़्यादा कमाई करते हैं विराट कोहली। और एथलीट में टॉप हंड्रेड दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीट में इकलौते क्रिकेटर हैं विराट कोहली। चलते हैं अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, मेघ संदेश ऐप किस राज्य ने विकसित किया है? तो ये मेघ संदेश ऐप ये फोरकास्टिंग के लिए ऐप विकसित किया गया है कर्नाटका सरकार द्वारा। यह ऐप वास्तविक समय की जानकारी के साथ साथ बेंगलोर में बारिश, बाढ़, तूफान के अलर्ट का पूर्वानुमान लगाएगा। तो वही है ये मेघ संदेश ऐप और इसे विकसित किया गया है कर्नाटका राज्य द्वारा। तो ये यहाँ पर है कर्नाटका, ये भारत के मैप में, इस मैप में कर्नाटका की लोकेशन यहाँ पर है। कर्नाटका के पड़ोसी राज्य है महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला और गोवा। गोवा यहाँ पर है छोटा सा राज्य। इन छह राज्यों से अपनी सीमा साझा करता है कर्नाटका। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलोर, इसके सीएम है बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर हैं वाजू भाई वाला। कर्नाटका में टोटल 28 लोकसभा सीट, 12 राज्यसभा सीट, 224 विधानसभा सीट और 75 विधान परिषद सीट है। कर्नाटका के महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान है अंशी राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, बेनरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान और नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान का ही एक नाम राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान भी है। चलते हैं अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस बैंक ने समर ट्रीट्स नामक अभियान शुरू किया है? तो ये समर ट्रीट्स अभियान ये शुरू किया गया है H D F C bank के द्वारा। ये H D F C bank ये भारत की सबसे बड़ी प्राइवेट सेक्टर की बैंक है H D F C bank.
अभी आप नोटिस कर सकते हैं कि पीएमओ रिलीफ फंड में जितनी भी डोनेशन दी गई है उसमें से ज़्यादातर बड़े लोगों की जो डोनेशन मिली है वो एचडीएफसी बैंक के अकाउंट से मिली है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये एचडीएफसी बैंक ने शुरू किया है समर ट्रीट्स अभियान। और एचडीएफसी बैंक का हेड क्वार्टर है मुंबई में। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापना हुई थी एचडीएफसी बैंक की। इसके एमडी हैं आदित्य पुरी। और एचडीएफसी बैंक की टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड, इसकी टैगलाइन है। अब बात करें अदर ऑप्शंस की तो कोटक महिंद्रा बैंक, ये अभी भारत का पहला बैंक बना है वीडियो के जरिए केवाईसी करने वाला, कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी और सीईओ हैं उदय कोटक। ऑप्शन बी में है केनरा बैंक। केनरा बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में और केनरा बैंक की टैगलाइन है together we can. Punjab national bank, इसकी टैगलाइन है भरोसे का प्रतीक। पंजाब नेशनल बैंक भरोसे का प्रतीक। पंजाब नेशनल बैंक की हेडक्वार्टर है दिल्ली में। गिने चुने बैंकों का हेडक्वार्टर है दिल्ली में, बाकी सभी बैंकों का हेडक्वार्टर है मुंबई में। उसमें से पंजाब नेशनल बैंक भी एक ऐसी बैंक है जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, शहरी क्षेत्रों में वन आवरण को बढ़ाने के उद्देश्य से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया? तो शहरी क्षेत्रों में वन आवरण को बढ़ाने के उद्देश्य से अब इस कार्यक्रम शुरू किया गया है नगर वन कार्यक्रम। और इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है हमारे पर्यावरण मंत्री के द्वारा। हमारे वर्तमान में पर्यावरण मंत्री कौन है? वो है प्रकाश जावड़ेकर। हमारे वर्तमान में है पर्यावरण मंत्री। इस प्रश्न का सही आंसर होगा option number A. Next question, अगला प्रश्न है, बाघ संरक्षण अधिनियम प्राधिकरण द्वारा बताए गए आंकड़े के अनुसार किस राज्य में बाघों की सबसे ज़्यादा मृत्यु हुई है? तो अभी इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में पिछले आठ सालों में 750 बाघों की मौतें हो चुकी है, जिसमें सबसे ज़्यादा मौत हुई है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में टोटल 175 बाघ की मृत्यु हो गई है पिछले आठ सालों में। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की सीमा पाँच भारतीय राज्यों से मिलती है, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। इसके सीएम है शिवराज सिंह चौहान और गवर्नर हैं लालजी टंडन। मध्य प्रदेश के इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं कान्हा नेशनल पार्क, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे पहला टाइगर रिजर्व वहीं पर बना था, कान्हा नेशनल पार्क में। Panna national park, Satpura national park, Madhav national park और संजय नेशनल पार्क। इसमें से संजय नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों में फैला हुआ है। और मध्य प्रदेश के रीवा को ही सफ़ेद बाघों की जन्मभूमि कही जाती है। चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस ये मनाया जाता है 7 जून को। इसका उद्देश्य है खाद्य सुरक्षा के प्रति जागरूकता फैलाना। और विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2020 की थीम रखी गई है फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस। ये इस बार की इसकी थीम है। इसे मनाया जाता है यूनाइटेड नेशन के द्वारा।
तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। जून में अब तक से जितने भी महत्वपूर्ण दिवस मने हैं सारे नीचे लिखे हुए हैं। 1 जून को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस, 2 जून को तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस, 3 जून को विश्व साइकिल दिवस, आक्रमण के शिकार हुए मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया था 4 जून को, और 5 जून को मनाया गया है विश्व पर्यावरण दिवस, और फिर मनाया गया 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और 6 जून को मनाया गया विश्व कीट दिवस, कीटों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए 6 जून को विश्व कीट दिवस। तो ये थी आज के current affairs के सेशन की लास्ट क्वेश्चन। अब हम चलते हैं क्विज पर। पिछले वीडियो में आपसे प्रश्न पूछा गया था विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की थीम क्या थी। तो ये पर्यावरण दिवस ये मनाया जाता है 5 जून को यूनाइटेड नेशन के द्वारा, और हर साल यूनाइटेड नेशन एक देश को इसका मेजबान देश बनाता है, और होस्ट कंट्री 2020 की बनी है कोलंबिया, 2019 की थी चाइना। और इस प्रश्न का सही आंसर होगा बायोडाइवर्सिटी। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की थीम रखी गई है बायोडाइवर्सिटी। पर्यावरण दिवस 2019 की थीम थी एयर पॉल्यूशन। पृथ्वी दिवस 2020 की थीम है क्लाइमेट एक्शन, और जल दिवस 2020 की थीम रखी गई है वाटर एंड क्लाइमेट चेंज। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बायोडाइवर्सिटी। ये थीम है विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की। और इस प्रश्न का जिन जिन लोगों ने सही आंसर दिया था उनके नाम है सौरभ कान्याल, राहुल कुमार, गौरव सिंह, भुविश सैनी, पीयूष गुप्ता, मनीष रॉय, आरिफ हुसैन, पवन मेहता, रितेश मौर्य, आलोक तिवारी, अभिषेक तिवारी, लवकुश ठाकुर, गोपाल कुमार, प्रदीप कुमार, कौशल पांडे, अनुपम पीके, सौरभ कुमार, दिलीप कुमार और अजीत कुमार मौर्य। इन सारे लोगों ने इस प्रश्न का सही जवाब दिया था जैव विविधता। चलते हैं अब अगले प्रश्न पर। अब क्वेश्चन ऑफ द डे है, महिला एशियाई फुटबॉल कप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? इस प्रश्न का सही जवाब आपको कमेंट्स बॉक्स में बतानी होगी। अगर इस प्रश्न का आप सही जवाब बताते हैं तो कल के सेशन के लास्ट में आपका नाम भी अनाउंस किया जाएगा। तो यहीं पर आज के current affairs की सेशन को एंड करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, एक बार इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। अब मिलते हैं हम फिर कल 9 जून के current affairs के सेशन में। तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए।